Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे और मेरा नाम है Dr. Vishal Singh. जैसा कि आपको पता ही होगा कि मेरे वीडियोस आपके syllabus से हटके होते हैं। लाइक मैं बात करता हूं आपसे जॉब अपडेट्स के बारे में, कैसे आप जॉब्स के लिए अप्लाई करें, PhD अपडेट्स के बारे में, कैसे PhD के एडमिशन्स के लिए अप्लाई करें। सो, उसी करीब मैंने एक, अ, कुछ टाइम पहले एक सीरीज शुरू की थी, अ, रिसर्च आर्टिकल के बारे में कि रिसर्च आर्टिकल कैसे लिखें। उसमें मैंने पहला, पहले बात की थी अब्स्ट्रैक्ट राइटिंग पे। तो अगर आप तक, अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा तो वीडियो देख सकते हैं। अब उस सीरीज कंटिन्यू करने से पहले मुझे लगा कि नहीं, रिसर्च आर्टिकल लिखने से पहले हमें कुछ और भी बातों पे बात करनी पड़ेगी, लाइक कि रिसर्च टॉपिक कैसे डिसाइड, डिसाइड करें, कैसे रिसर्च, अ, को अपने प्लान करें, एसओपी कैसे लिखें, रिसर्च प्रपोजल कैसे लिखें। लाइक अगर मैं बात करूं एक बेसिक PhD जर्नी की, आप क्या करते हैं, पहले कोई JRF एग्जामिनेशन क्वालिफाई करेंगे, लाइक Csir, GATE, icmr वगैरह वगैरह क्वालिफाई करेंगे। देन आपको PhD में एडमिशन लेने के लिए डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स हो गए, लाइक IIT, NIT, Csir के इंस्टीट्यूट्स, DBT के इंस्टीट्यूट्स। सो आप डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में अप्लाई करना शुरू करेंगे क्योंकि उनके फॉर्म्स आपको अलग-अलग फिल करने पड़ते हैं। अब होता क्या है कि कई सारे इंस्टीट्यूट्स में आपसे मांगता है एसओपी या फिर रिसर्च प्रपोजल। कईयों को पता भी होगा, ये इस, इसको देख चुके होंगे। यहाँ पे एसओपी का मतलब है स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, और आरपी का मतलब है रिसर्च प्रपोजल। देन आप अप्लाई कर, देन आप इस सब फॉर्म अप्लाई करते हैं। अगर आपका फॉर्म सेलेक्ट होता है, आप, अ, शॉर्ट लिस्ट होते हैं, देन वहाँ के इंटरव्यू और रिटर्न एग्जामिनेशन को आपको क्वालिफाई करना होता है। देन आप PhD प्रोग्राम में, अ, सेलेक्ट होते हैं। देन इसके बाद बात आती है कि रिसर्च टॉपिक कैसे डिसाइड करें, research plan, research article. So बात की बात है PhD में इनरोल होने के बाद। लेकिन उससे पहले एक बहुत बच्चे इसको लेकर कंफ्यूज होते हैं कि एसओपी कैसे लिखें, रिसर्च प्रपोजल कैसे लिखें। मैंने तो ऐसा कई बार देखा है कि बच्चे ऐसे इंस्टीट्यूट्स का फॉर्म ढूंढते हैं जहाँ पे एसओपी और रिसर्च प्रपोजल की ज़रूरत ही ना पड़े, कि उन्हें ये लिखना ही ना पड़े। अब लेकिन ऐसा नहीं, मत करिएगा, आप कोशिश करिएगा लिखने की, क्योंकि जो उनका मेन एम है कि एसओपी और रिसर्च प्रपोजल क्यों मांगते हैं, तो उनका मेन एम है आपकी राइटिंग स्किल्स को देखना। किसको देखना? Writing skills.
अब राइटिंग स्किल्स क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि पीएचडी जब आप करेंगे तो आप वहाँ पे देखेंगे कि टेक्निक्स हो, अलग हो गए, एक्सपेरिमेंट्स अलग हो गए, उसमें एक राइटिंग स्किल भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है आपकी पीएचडी में। क्यों? क्योंकि मान लीजिए आपने बहुत ही अच्छा, अ, एक्सपेरिमेंट कर लिया, बहुत ही मतलब लाइक अच्छा एक्सपेरिमेंट कर लिया, और उसके बाद लेकिन उसका जो पेपर लिखा आपने, पेपर में आपने उसके प्रेजेंटेशन में थोड़ी कमी कर दी, थोड़ी राइटिंग स्किल इंग्लिश में कमी कर दी, तो हो सकता उस तो उसमें थोड़े पब्लिकेशन में बहुत दिक्कत आ सकती है। हो सकता है छः, तीन से चार बार आपका रिजेक्ट हो जाए, उसके बाद कहीं जाके पब्लिक हो, पब्लिकेशन पब्लिश हो। लेकिन अगर वहीं पे आपने एक्सपेरिमेंट अच्छा कर लिया और अपना पेपर का जो स्टैंडर्ड है, पेपर की राइटिंग स्किल भी अच्छी रखी, तो एक से दो राउंड में पब्लिश हो जाएगा। सो राइटिंग स्किल्स का यहाँ पे बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, मतलब कि लाइक जो आपने एक्सपेरिमेंट किया उसको आप अपने अब वर्ड्स के वर्ड्स में कैसे रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं, पेपर में कैसे रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं, वो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। तो उसी को जज करने के लिए आपसे एसओपी और रिसर्च प्रपोजल मंगवाया जाता है। रिसर्च प्रपोजल के बारे में मैं अगली वीडियो में बात करूंगा, इस वीडियो में बेसिकली बात करूंगा एसओपी के बारे में। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। सो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है इंट्रोडक्शन। अब ये ध्यान रखिएगा, जो मैं, अ, ये पॉइंट्स लिख रहा हूँ ये आपको कहीं हेडिंग्स नहीं लिखने, लाइक आपने एसओपी लिखना शुरू किया, इसमें पहले हेडिंग डाल दी इंट्रोडक्शन, ये, ये नहीं करना है। आपको हमेशा याद रखना ये सब सिर्फ आपके पॉइंट्स, आपको इनको ध्यान में रखते हुए एसओपी लिखना। इस एसओपी एक कंटिन्यूअस पेज पे लिखना है, लाइक डिफरेंट डिफरेंट पैराग्राफ्स में लिखना है, कोई भी इस हेडिंग्स या सब हेडिंग्स का यूज नहीं करना है। और एसओपी लिखने से पहले आपको ध्यान रखना है मैक्सिमम आपका 200 से 250 वर्ड्स का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं, या फिर वन पेज मैक्सिमम इतना। कई सारे इंस्टीट्यूट गाइडलाइंस भी देते हैं कि इतने वर्ड्स का होना चाहिए या फिर इतने पेज का होना चाहिए, तो वो अगर वो गाइडलाइन दे रहे हैं तो उनके गाइडलाइंस को फॉलो करिए, नहीं तो आप ये आप फॉलो कर सकते हैं 200 से 250 वर्ड्स या मैक्सिमम वन पेज। अब इसमें सबसे पहले बात आ गई इंट्रोडक्शन की। तो इंट्रोडक्शन में आपको अपना इंट्रोडक्शन, सेल्फ इंट्रोडक्शन नहीं देना है, लाइक कि मेरा नाम ये है, आपको नाम बताना लेकिन ये नहीं बताना कि मैं, मेरा डेट ऑफ बर्थ ये है, मैं यहाँ पे मेरा बर्थ ओरिजिन है, ये सब चीज़ें नहीं बतानी। यहाँ पर सिर्फ आपको अपना नाम मेंशन करना है। देन आपको अपने एकेडमिक फील्ड का ऑफ इंटरेस्ट मेंशन करना है, लाइक कि मैं इस टॉपिक पे पीएचडी करना चाहूँगा। और सबसे पहले ये पॉइंट लिखने से पहले आप जिस भी इंस्टीट्यूट में अप्लाई कर रहे हैं पहले वहाँ पे उनके, अ, डिपार्टमेंट्स के वेबसाइट पे जाके रिसर्च करें कि कौन-कौन से टॉपिक्स पे वहाँ काम होते हैं। लाइक ये मत करिएगा कि आपने कैंसर biology लेके शुरू किया लिखना और जिस इंस्टीट्यूट में क्या वहाँ पर उस पर काम ही नहीं होता।
समझ रहे हैं? तो आप जिस टॉपिक को लेके एसओपी शुरू करें या जिस इंटरेस्ट, फील्ड ऑफ इंटरेस्ट को मेंशन करें, पहले ये चेक जरूर कर लें कि उस इंस्टीट्यूट में वो काम होता है कि नहीं। तो वही आपको इंट्रोडक्शन में आंसर करना है, लाइक कि I X Y Z wants to pursue PhD in the field of this from your esteemed institution. ये लाइन आपकी शुरू हो गई जिसमें आपका ये दो ये कवर हो जाएगा। सो, क्या करना है, पहले आपको जिस भी आप इंस्टीट्यूट में अप्लाई करने उनके डिपार्टमेंट में जाना है, वहाँ पे चेक करना है कि किस किस फील्ड में वहाँ पे रिसर्च होती है, देन उसको आप यहाँ पे मेंशन करें। देन आप मेंशन कर सकते हैं आपका एस्पिरेशन या मोटिवेशन क्या है पीएचडी के लिए, आप क्यों पीएचडी करना चाहते हैं, वो पॉइंट्स इंक्लूड करना है। और यहाँ पे मैं एक मेंशन कर दूं कि आपको एक सैंपल ओसीपी का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। लेकिन मैं चाहूंगा कि पहले इस पॉइंट्स को आप अच्छे से समझ के खुद से एसओपी लिखें, फिर उसे हम हमें मेल करें, हम चेक करके आपको बता देंगे क्या क्या गलतियां। अगर आप लिख नहीं तब भी नहीं लिख पा रहे हैं तब सैंपल एसओपी का यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं यही चाहूंगा सबसे पहले कि आप खुद से लिखें, खुद से ट्राई करें, क्योंकि PhD is all about writing skills. आप यहीं से अपनी राइटिंग्स को डेवलप करना शुरू करिए, ठीक है। तो मैंने क्या होता है, सबसे पहले इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन आपने आ, अपने अपने आप को इंट्रोड्यूस कर दिया, अपने एकेडमिक फील्ड ऑफ इंटरेस्ट को बता दिया और आपकी aspiration of PhD, like I X Y Z wants to pursue PhD in the field of cancer biology from your esteemed institution. ये आपका इंट्रोडक्शन खत्म हो जाएगा। इतनी चीजों में इंट्रोडक्शन बहुत बड़ा या बड़ा मत रखिएगा, ज्यादा से ज्यादा three to four lines. So three to four lines में आपको आपका इंट्रोडक्शन खत्म करना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की। नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको बताना है आपका एकेडमिक बैकग्राउंड। एकेडमिक बैकग्राउंड शुरुआत होती है आपको ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन से, लाइक बीएस, आपने बीएससी कहाँ से कर रखा है, प्लेस या जो आपकी यूनिवर्सिटी होगी, आपने बीएससी कहाँ से कर रखा है, जो भी आपकी डिग्री होगी बीएससी या बीटेक, उसके बाद आ, कुछ लोग एमएससी या एमटेक किए होंगे। तो इन डिग्रीज के बारे में आपको बताना है किस यूनिवर्सिटी से आपने कर रखा है और इन, इनमें क्या आपने प्रोजेक्ट रखा कर रखा है। हो सके तो अगर आपका जो प्रोजेक्ट है उससे अलाइन, अगर उनके आपके रिसर्च टॉपिक से अलाइन करें तो बहुत अच्छी बात है, उसको अच्छे से मेंशन करिएगा। तो सबसे पहले क्या आपने सबसे पहले शुरुआत कर दी अपने सेकंड पैराग्राफ की, graduation, post graduation, BTech, BSc, MSc, MTech के बारे में आप बता देंगे किस यूनिवर्सिटी से कर रखा है, क्या आपका नंबर वगैरह है और क्या वहां पे आपने प्रोजेक्ट कर रखा है।
उसके बाद मेंशन करिएगा इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस के बारे में। बहुत जगह जो एमएससी, एमटेक, बीटेक में आपको इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस या, अ, इंडस्ट्रियल विजिट कराया जाता है या आप कहीं से इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग कर रखे हैं तो उसके बारे में मेंशन कर दीजिएगा। देन प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, लाइक आपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद कोई जॉब कर रखी है तो उसके बारे में मेंशन कर दीजिएगा। एकेडमिक अचीवमेंट्स, कोई आपने कॉन्फ्रेंस अटेंड की, आपको वहाँ पे कोई प्राइज मिला, फर्स्ट रनर रहे, फर्स्ट प्राइज मिला, उसको आपने मेंशन कर दीजिएगा। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज अगर आपके पास है कोई, अ, मेंशन कर दीजिएगा। अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो पीएचडी से रिलेटेड है, जो पीएचडी से अलाइन हो रही है, उसी को मेंशन करिएगा, कुछ और मेंशन मत कर दीजिएगा लाइक सिंगिंग, डांसिंग वगैरह। सो, इससे आपका सेकेंड पैराग्राफ खत्म हो जाएगा। सेकेंड पैराग्राफ को मैं समराइज कर दूं। सबसे पहले आपको ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के बारे में बताना है, इंडस्ट्रियल एक्सपोजर या ट्रेनिंग के बारे में बताना है, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस के बारे में बताना है, अचीवमेंट कॉन्फ्रेंस के बारे में बताना है और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के बारे में बताना है। नेक्स्ट आता है आपका रिसर्च प्लान और कैरियर गोल्स। और इसमें यह है कि लाइक डिस्कस योर प्लान। यहाँ पे जो आपने जिस टॉपिक में आपने इंटरेस्ट दिखा है, जिस टॉपिक में आप, अ, पीएचडी में काम करना चाहते हैं, उसके प्लान के बारे में बताइएगा ये आप क्या-क्या करना चाहते हैं, कि आपका प्लान है। इसको भी दो तीन, दो से तीन लाइनें बताइएगा। लाइक कि फॉर एग्जांपल आप, अ, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, उस पर आपने इंटरेस्ट आपने बता दिया, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो उसमें बता सकते हैं कि अब लाइक कि हम माइक्रो एल्गी बैक्टीरिया कॉन्सोर्शिया यूज करके इस टाइप के इंडस्ट्रियल वेस्ट को ऐसे ट्रीट करेंगे। तो जो आपने इंटरेस्ट बताया उसको थोड़ा यहीं पे डिटेल में आपको बताना है कि आपका रिसर्च प्लान क्या है। ये चीज़ रिसर्च प्रपोजल में थोड़ा डिटेल में बताई जाती है, लेकिन एसओपी में उसको डिटेल में नहीं बताना, उसको आपको सिर्फ दो से तीन लाइन में इसको खत्म करना है। जो आपका रिसर्च प्लान होगा, जो भी टॉपिक आपने सेलेक्ट किया है उससे रिलेटेड आपको आपका रिसर्च प्लान डिस्कस करना है। नेक्स्ट स्किल्स, आप पीएचडी से रिलेटेड आप क्या-क्या स्किल्स डेवलप करना चाहते हैं कि टेक्निकल स्किल्स डेवलप करेंगे हम, साथ साथ अपनी राइटिंग स्किल्स डेवलप करेंगे, कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की स्किल्स भी डेवलप करेंगे। और उसके बाद आपका पीएचडी का गोल क्या है, लाइक आप साइंटिस्ट फील्ड, रिसर्च फील्ड में रहेंगे, साइंटिस्ट फील्ड में रहेंगे, या फिर आप टीचिंग फील्ड में जाना चाहेंगे, तो उसके बाद आपका कैरियर गोल क्या है। ये तो थर्ड जो पैराग्राफ होगा उसमें रिसर्च प्लान आपको डिस्कस करना और कैरियर गोल्स डिस्कस करने हैं कि आप क्या क्या अपने रिसर्च को कैसे आप कैरी फॉरवर्ड करेंगे, क्या क्या स्किल्स आप वहाँ पर डेवलप करेंगे और पीएचडी के बाद आपका क्या गोल रहेगा। ये आपका खत्म करेगा थर्ड पैराग्राफ।
अब बात आती है वाई दिस यूनिवर्सिटी। अब इसमें ये मेंशन करना है, लाइक फॉर एग्जांपल आप एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट से पीएचडी करना चाह कर रहे हैं, एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट के लिए एसओपी लिख रहे हैं, तो क्यों, क्यों एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट ही क्यों? तो यहाँ पे अब वहाँ के रिसोर्सेज के बारे में बता सकते हैं। ये आपको वहाँ के जो वेबसाइट हो गए उनके डिपार्टमेंट्स में वहाँ पे रिसर्च करना पड़ेगा, क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं उनके बारे में। तो आप बता सकते हैं कि जो मैं काम करना चाहता हूँ उसकी फैसिलिटीज़ प्रॉपर यहाँ पे है, रिसोर्सेज यहाँ पे, यहाँ का रिसर्च एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, साथ ही साथ यहाँ पे एक्सपोजर, रिसर्च एक्सपोजर भी बहुत अच्छा है। तो वो सब चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं कि आपको वाई दिस यूनिवर्सिटी। लास्ट में आपको आपका रिसर्च प्रपोजल कंक्लूड कर देना है। तो ये पॉइंट्स आपको माइंड में रख के अपना एसओपी एक पेज में ख़त्म करना है, इससे बड़ा मत करिएगा, वो लेंथी हो जाता है, एक पेज या 200 से 250 वर्ड्स। अब इन केस अगर पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट कोई गाइडलाइंस नहीं देता है तो आप ये फॉलो कर सकते हैं। एक बार फिर मैं समराइज कर दूं, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन से शुरुआत, शुरुआत करनी है, जिसमें आपको आपका नाम और एकेडमिक फील्ड ऑफ इंटरेस्ट बताना है और पीएचडी के पीछे क्या आपका एक्सप-, अ, मोटिवेशन है, क्या एस्पिरेशन है। देन एकेडमिक बैकग्राउंड्स के बारे में बताएंगे आप, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, वहाँ प्रोजेक्ट कैसे वो प्रोजेक्ट को आप आगे पीएचडी में ले जाएंगे, industrial exposure, training, professional experience, achievements वगैरह, कॉन्फ्रेंस वगैरह, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज। फिर थर्ड में बताएंगे आपके कैरियर गोल्स क्या हैं, पीएचडी के बाद आप क्या करना चाहते हैं, आपका रिसर्च प्लान क्या है, कौन-कौन से स्किल्स आप डेवलप करेंगे, कैसे आप अपने रिसर्च को कैरी फॉरवर्ड करेंगे। Like and then fourth paragraph बताएंगे सिर्फ वही यूनिवर्सिटी क्यों, आप वही यूनिवर्सिटी क्यों चूज करना चाहते हैं, क्या क्या वहाँ पे रिसोर्सेस है, क्या क्या वहाँ पे इन्वायरमेंट है, कैसे एक्सपोज है। लास्ट में इन सारे बातों को आप एक साथ ले जाके कंक्लूड कर देंगे, ये आपको आपकी एसओपी को पूरा कर देगा। सो, इस वीडियो को देखने के बाद जो जो पॉइंट मैंने बताए हैं इसको माइंड में रख के एसओपी लिखने की ट्राई करिएगा। मैं अभी डिस्क्रिप्शन में सैंपल एसओपी का लिंक, अ, प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से देख, देख भी सकते हैं। लेकिन मैं चाहूंगा जैसा मैं बताया आप इसको अपने से खुद प्रैक्टिस करिएगा, लिखिएगा और लिखने के बाद info at the rate Vedemy dot com इस पर मेल करिएगा, तो हम आपको चेक करके क्या उसमें कमी है, कैसे आप उसको और सुधार सकते हैं, बता सक-, बता देंगे। सो वेल, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा आपसे नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था रिसर्च प्रपोजल की, रिसर्च प्रपोजल कैसे लिखें, कैसे आप रिसर्च प्रपोजल को प्लान करें और लिखें उसको। सो, तब तक के लिए take care and bye bye.